Hi everyone, in my vocab series today we will learn some household items name means घरेलू सामानों के नाम हम English और हिंदी दोनों में ही सीखेंगे। Our first word is फाटक मीन्स हमारा पहला शब्द फाटक है जिसको English में गेट कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड is दरवाज़ा जिसको English में डोर कहते हैं D double O R. Next word is sofa set जिसको English में भी सोफ़ा सेट ही कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड is television या दूरदर्शन जिसको English में टेलीविज़न कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड is stool तिपाई और चौकी जिसको English में टैबोरेट और स्टूल दोनों ही नामों से जाना जाता है। टैबोरेट और स्टूल। नेक्स्ट वर्ड is कुर्सी जिसको English में चेयर कहते हैं। ये प्लास्टिक और वुडन दोनों होती है। Next word is centre table जिसको English में भी सेंटर टेबल के नाम से ही जानते हैं। And next word is desk जिसको English में भी डेस्क ही कहते हैं। And next word is bench इसको English में भी बेंच के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट is folding पलंग जिसको English में फोल्डिंग बेड कहते हैं। Next word is single bed या सिंगल पलंग जिसको English में सिंगल बेड कहते हैं। नेक्स्ट is double bed या डबल पलंग जिसको English में डबल बेड कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड छत पर टांगने वाला पंखा जिसको सीलिंग फ़ैन के नाम से जानते हैं। In English and Hindi both ceiling fan. Next word is table fan जिसको हिंदी में भी टेबल फ़ैन और English में भी टेबल फ़ैन के नाम से ही जानते हैं। Next word is pedestal fan जो कि टेबल फ़ैन से थोड़ा लंबा होता है, इसको पेडिस्टल फ़ैन के नाम से जानते हैं। Next word is dressing table जिसको हिंदी में श्रृंगार पटल के नाम से जाना जाता है, dressing table. Next word is खाने की मेज जिसको English में डाइनिंग टेबल कहा जाता है, dining table. And next word is fridge जिसको English में रेफ्रिजरेटर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट वर्ड is अलमारी जिसको English में एलमीरा कहा जाता है, अलमारी अलमीरा। नेक्स्ट वर्ड is AC जिसको English में एयर कंडीशनर कहते हैं, air conditioner. Next word is room heater जिसको English में भी रूम हीटर ही कहा जाता है, जिससे कि कमरा गर्म हो जाता है, room heater. Our next word is geyser जिसको English में भी गीज़र के नाम से ही जाना जाता है, जो कि पानी गर्म करने के काम आता है। Our next word is पढ़ाई की मेज जिसको English में स्टडी टेबल कहा जाता है, पढ़ाई की मेज study table. Our next word is कलाई घड़ी मीन्स कलाई में पहनने वाली घड़ी जिसको English में रिस्ट वॉच कहा जाता है। Wrist watch either it may be ladies और जेंट्स, ये लेडीज़ भी हो सकती है और जेंट्स भी हो सकती है। नेक्स्ट is दीवार घड़ी जिसको English में वॉल क्लॉक कहा जाता है, दीवार घड़ी wall clock.
Our next word is alarm घड़ी, जिसको English में अलार्म क्लॉक के नाम से जानते हैं। Alarm clock. Our next word is सिलाई मशीन, जिसको English में सीविंग मशीन कहा जाता है। Sewing machine. Our next word is जूते चप्पल रखने का स्टैंड, जिसको English में शू रैक कहा जाता है। शू रैक जूते चप्पल रखने का stand. Our next word is कपड़े रखने की अलमारी, जिसको English में वार्डरोब कहा जाता है। Wardrobe. Our next word is table पर रखने वाली लैंप, जिसको English में टेबल लैंप के नाम से जाना जाता है। I hope आज आपने English के कुछ नए वर्ड्स सीखे होंगे।
Thank you for watching my video and don't forget to subscribe my channel. Bye bye.